हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताएंगे Photoshop में कोई भी photo को clean kaise करते हैं। clean करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है, तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने Photoshop को ओपन कर लेना है। तो हम अपने Photoshop को यहाँ से क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। Photoshop ओपन होने के बाद इसके बाद हम photo को Photoshop में ओपन करेंगे। photo को ओपन करने के लिए हम Photoshop को यहाँ से मिनिमाइज कर देंगे। आपको यहाँ से Photoshop को मिनिमाइज कर देना है। मिनिमाइज करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप पे मेरा एक photo है। इस photo को हम Photoshop में ओपन करेंगे। माउस से इसको पकड़ेंगे, इसके बाद माउस का बटन दबा के इस तरह से Photoshop में photo को लाएंगे। लाने के बाद इसके बाद यहाँ माउस का बटन ला के यहाँ छोड़ देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं photo Photoshop में ओपन हो गया। ओपन होने के बाद इसके बाद हम photo को क्लिक करके यहाँ से बड़ा कर लेंगे। बड़ा करने के बाद इसके बाद हम photo को clean करेंगे। photo को clean करने के लिए सबसे पहले आप अपने photo में देखेंगे लाइट कम है या बेसी। लाइट कम बेसी करने के लिए आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यम बटन दबाएंगे। इसके बाद इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद माउस का बटन लाना है। आप यहाँ देख सकते हैं यदि आपके photo में लाइट ज़्यादा है तो नीचे करेंगे, लाइट कम हो जाएगा। मेरे photo में लाइट कम है तो हम लाइट बढ़ा लेंगे। ऊपर करेंगे माउस से, हम लाइट को यहाँ से बढ़ा लेते हैं। तो इस तरह से आपको लाइट बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं चेहरे पे दाग है, तो इस हम दाग को पहले हटाएंगे। तो सबसे पहले हम photo को जूम कर लेते हैं। जूम करने के लिए आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल और स्पेस बटन एक साथ दबाएंगे। इसके बाद माउस का बटन दबाएंगे, photo आपका जूम हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से photo जूम हो जाएगा। इसके बाद photo को जूम माइनस करने के लिए आप अल्ट और स्पेस बटन दबाएंगे। इस बार माउस का फिर से बटन दबाएंगे, जूम माइनस photo आपका हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं। जूम माइनस करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं दाग है, तो हम दाग को हटाएंगे। दाग को हटाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ टूल में जाना है। आपको यहाँ जाना है, क्लोन स्टैम्प को यहाँ से टूल को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ ऊपर थोड़ा सेटिंग कर लेना है। यहाँ इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपके सामने इस तरह से आएगा। इसके बाद माउस से यहाँ आना है। इसके बाद माउस का बटन दबा के इसको थोड़ा स्क्रॉल करना है, नीचे करना है। इसके बाद आपको यहाँ से ब्लर वाला, जो ब्लर वाला ऑप्शन है, यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से कोई भी ब्लर को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद इंटर बटन दबा देना है। इसके बाद आपको यहाँ ऊपर जाना है, थोड़ा यहाँ सेटिंग कर लेना है। यहाँ ओपेसिटी है, ओपेसिटी आप यहाँ देख सकते हैं, ओपेसिटी यहाँ माउस से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ सत्तर या अस्सी कुछ भी यहाँ रख सकते हैं। उसके बाद इंटर बटन दबा देना है।
इसके बाद यहाँ आप यहाँ देख सकते हैं गोला आ गया इस तरह से। इसको बड़ा करने के लिए आप अपने कीबोर्ड का दोनों ब्रैकेट से छोटा बड़ा इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं ब्रैकेट का इस्तेमाल करके। इसके बाद यहाँ इसको हम इसको दाग को हटाएंगे। दाग को हटाने के लिए आप अपने कीबोर्ड का अल्ट और इसके बाद माउस का बटन दबाएंगे एक साथ। इसके बाद यहाँ से कलर फिल हो जाएगा। इसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे, दाग हट जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से किस तरह से दाग हट रहा है। आपको इस तरह से फिर से आपको क्या करना है, यहाँ से क्लिक कर देना है। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से दाग आपका हट जाएगा। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर भी दाग है, तो यहाँ से कलर उठाएंगे, फिर से अल्ट और उसके बाद माउस का बटन दबाएंगे, इसके बाद यहाँ इस पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं दाग किस तरह से हट रहा है चेहरे पर से। इसके बाद यहाँ से इसको भी हटाएंगे, फिर से अल्ट और माउस का बटन दबाएंगे, यहाँ से कलर को यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ दाग पे क्लिक कर देंगे, यहाँ कलर फिल हो यहाँ हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं दाग बहुत आसानी, बहुत आसान तरीके से चेहरे पर से हट गया। इसके बाद हम photo को जूम माइनस कर लेते हैं। जूम माइनस करने के बाद इसके बाद हम photo को clean करेंगे। clean करने के लिए आपको यहाँ माउस से ऊपर जाना है, आपको यहाँ इमेज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ नीचे आ जाना, एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको इस साइड में आ जाना है, आपको नीचे यहाँ आ जाना है। आप यहाँ देख सकते हैं लिखा रिफ्लेक्स कलर, आपको यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद आप माउस से इसको पकड़ के आप इधर उधर इसको कर सकते हैं। करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ थोड़ा सेटिंग करना है, आपको यहाँ प्रीव्यू पे इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ इमेज पे इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ जाना है तीसरे नंबर पे, यहाँ इस पर भी क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ चेहरे पे इसको क्लिक कर देना है। यहाँ चेहरे पे कहीं चेहरे पे इसको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ नीचे आ जाना है। माउस से यहाँ राइट साइड में आपको इस तरह से बढ़ा लेना, अपने photo के हिसाब यहाँ से थोड़ा सा यहाँ से दस पाँच पॉइंट यहाँ से बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद इसके बाद माउस से यहाँ ऊपर जाना है। यहाँ इसको आप जो भी डेढ़ सौ से ज़्यादा अधिक एक सौ अस्सी सत्तर कुछ भी अपने photo के हिसाब यहाँ से बढ़ा लेना है। यहाँ ज़्यादा बढ़ा लेना तो आप यहाँ देख सकते हैं photo किस तरह से हो गया। इसके बाद यहाँ से थोड़ा सा इसको मैं इधर इसको कलर बैलेंस कर लेते हैं, यहाँ रेड कर लेते हैं हल्का सा। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ से रेड कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo किस तरह से था, किस तरह से हो गया। इसके बाद photo को और clean करने के लिए फिर से आपको यहाँ इमेज पे जाना है, इमेज पे क्लिक कर देना है, फिर से एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है। इसके बाद फिर से इस साइड में आ जाना है।
इसके बाद आपको यहाँ इस बार सेलेक्टिव कलर पे आपको यहाँ सेलेक्टिव कलर पे क्लिक कर देना है, आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद इसको भी इधर उधर कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आ जाना है, आपको यहाँ लेफ्ट साइड में थोड़ा सा यहाँ से फोटो के हिसाब यहाँ से भी बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद फिर से आपको यहाँ ऊपर जाना है, रेड पे क्लिक कर देना है, नीचे आ जाना है, आपको यहाँ ब्लैक पे क्लिक कर देना है। इसके बाद राइट साइड में आपको थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा लेना है हल्का सा। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो किस तरह से था, किस तरह से हो गया। इसके बाद हम फोटो को ब्रश से साफ करेंगे। फोटो को ब्रश से साफ करने के लिए आपको फिर से टूल में जाना है, यहाँ से आई ड्रॉपर टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ चेहरे पे आना है, कहीं गोरे चेहरे पे इसको यहाँ क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद टूल में जाना, आपको यहाँ से ब्रश को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ब्रश टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ ऊपर जाना है, फिर से यहाँ, यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। आपको यहाँ से ब्लर वाला ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद इंटर बटन दबा देंगे। इसके बाद आपको यहाँ ऊपर जाना है, ओपेसिटी, ओपेसिटी यहाँ 100 है, यहाँ इसको माउस से सेलेक्ट करेंगे। इसको सेलेक्ट करने के बाद इसके यहाँ 15, यहाँ आपको 15 ओपेसिटी आपको डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ इंटर बटन दबा देना है। यहाँ फॉलो, फॉलो 100 है तो 100 रहने दीजिए। इसके बाद ब्रश का साइज छोटा है, आप अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इसको हम बड़ा कर लेते हैं। बड़ा करने के बाद इसको माउस का बटन दबाएंगे, इस तरह से फोटो क्लीन होगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से बहुत आसान तरीके से फोटो को आप ब्रश से फोटो को साफ कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। माउस का बटन दबाएंगे, हल्का हल्का हाथ से इस तरह से फोटो को क्लीन कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। फोटो को आपको इस तरह से क्लीन कर लेना है। तो हम फोटो को क्लीन कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं फोटो को क्लीन कर लेना है। हल्का हल्का इसको यहाँ पर क्लीन कर लेते हैं। इस तरह से आप फोटो को आराम से क्लीन कर सकते हैं। क्लीन करने के बाद इसको नीचे हम क्लीन करेंगे, फिर से आई ड्रॉपर टूल को सेलेक्ट करेंगे, आई बटन दबाएंगे कीबोर्ड का, सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद इसको क्लिक कर देंगे। इसके बाद ब्रश ले लेंगे, बी बटन दबाएंगे कीबोर्ड का, ब्रश सेलेक्ट हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर भी इसको भी हम क्लीन कर देते हैं। इस तरह से आप, आपको फोटो को अच्छे से क्लीन कर लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं फोटो क्लीन हो रहा है। क्लीन करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो क्लीन हो गया। इसके बाद जूम माइनस कर लेंगे। जूम माइनस करने के बाद इसके बाद हम फोटो का कलर बैलेंस करेंगे। फोटो का कलर बैलेंस करने के लिए आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल बी बटन दबाएंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद आप यहाँ क्लिक करके आप अपने फोटो के हिसाब से यहाँ कलर चेंज कर सकते हैं। तो हम अपने फोटो के हिसाब से यहाँ से कलर चेंज कर लेते हैं। इस तरह से इसको कम बेसी करके आप अपने फोटो के हिसाब से कलर चेंज कर लेना है। तो हम चेंज कर लेते हैं इस तरह से। आप यहाँ देख सकते हैं फोटो का कलर किस तरह से था किस तरह से हो गया, आप यहाँ देख सकते हैं। फ़ोटो का कलर यहाँ बना सकते हैं, यहाँ हम बना लेते हैं। बनाने के बाद इसके बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो क्लीन हो गया। इसके बाद और फ़ोटो को आप क्लीन करना चाहते हैं, लाइट बढ़ाना चाहते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं। इसके बाद हम फ़ोटो को थोड़ा और जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं किसी का आईब्रो भूरा रहता है तो इसको आप ब्लैक भी कर सकते हैं। ब्लैक करने के लिए आपको यहाँ टूल में जाना है। इस वाले टूल को अपने माउस पे राइट बटन क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से दूसरा टूल बर्न टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आप यहाँ इसको यहाँ से छोटा करके ब्रश को साइज को ब्लैक कर सकते हैं। माउस का बटन दबा के इस तरह से आईब्रो को भी यहाँ से ब्लैक कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह से ब्लैक हो रहा है। आप इस तरह से बहुत आसान तरीके से फ़ोटो को क्लीन कर सकते हैं, बहुत आसान तरीके से। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो क्लीन हो गया। इसके बाद जूम माइनस कर लेते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो क्लीन हो गया। क्लीन करने के बाद इसके बाद हम फोटो को सेव करेंगे। फोटो को सेव करने के लिए आपको यहाँ ऊपर जाना है, फाइल पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ नीचे सेव एज पे आपको यहाँ क्लिक कर देना है। इसके बाद आप फोटो को कहाँ सेव करना चाहते हैं, फोटो को हम डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। डेस्कटॉप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ नीचे आ जाना है। आप यहाँ देख सकते हैं फाइल नेम, आप अपने फोटो का कुछ यहाँ ना, नाम दे सकते हैं, कुछ भी अपने फोटो का यहाँ नाम लिख सकते हैं। लिखने के बाद इस पर क्लिक कर देंगे। आपको यहाँ से नीचे यहाँ जेपीजी पे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना। आपका फोटो बहुत आसान तरीके से सेव हो जाएगा।